सर्वमंगल मांगल्ये शिवे सर्वार्थ साधिके शरण्ये त्र्यंबके गौरी नारायणी नमोस्तुते। जय माता दी मित्रों, आज हम चर्चा करने वाले हैं बड़े टॉपिक के ऊपर चर्चा कर रहे हैं। धनु राशि का साल 2024 कैसा रहने वाला है, नौ घटनाएं वार्षिक कुंडली के अनुसार, नौ भविष्यवाणियां वार्षिक कुंडली के अनुसार धनु राशि के साथ में साल 2024 में घटित हो रही है। उस नौ घटनाएं कौन कौन सी है इसके बारे में चर्चा करेंगे। इस कार्यक्रम को पूरा का पूरा देखिएगा। सबसे पहले जो धनु राशि वाले जुड़े हैं सबको नव वर्ष साल 2024 की हार्दिक शुभकामनाएं। नव वर्ष यानी साल 2024 आपके लिए मंगलमय रहे और आपकी सभी इच्छा पूर्ण हो, मैं तो माता रानी से ये कामना करता हूं। चलिए अब बात करते हैं वार्षिक कुंडली के ऊपर। ये धनु राशि की कुंडली है, कहीं ना कहीं देखा जाए तो सूर्य और मंगल यानी मंगल आपके साल 2024 में वार्षिक कुंडली में में रोचक योग बना रहे हैं। तो यहां पर ये जो रोचक योग बन रहा है साल 2024 आपके लिए सबसे वर्गोत्तम साल रहेगा, याद रखिएगा। शनि आपके तृतीय भाव में बैठे हैं, ये भी शनि की पोजीशन दिग्बली पोजीशन है, ये भी अच्छी स्थिति है। राहु आपके चतुर्थ भाव में बैठे हैं और गुरु आपके पंचम भाव में बैठे हैं। याद या, यानी कि वर्षेश कुंडली के अनुसार अधिकतर आपके अच्छे ग्रह केंद्र में बैठे हैं और कहीं ना कहीं ये जो साल है आपका बढ़िया बनने वाला। आप क्या-क्या घटना होगी इसके बारे में इस कार्यक्रम में चर्चा कर लेते हैं। वैसे अगर देखा जाए तो धनु राशि भाव चक्र की नौवीं राशि है, स्वामी इसके गुरु होते हैं। धनु राशि वालों के बारे में अगर हम जनरल बात करें तो धनु राशि मात्र ऐसी राशि है जो बहुत नॉलेजेबल व्यक्ति होते हैं, यानी पढ़ने लिखने के शौकीन व्यक्ति होते हैं। धनु राशि वाले न्यूज पढ़ते रहते हैं, अपने अपने ज्ञान में वृद्धि करते रहते हैं, यानी राजनीति की न्यूज, अध्यात्म की न्यूज, विज्ञान में क्या चल रहा है, टेक्नोलॉजी में क्या चल रहा है, इसको पढ़ते रहते हैं, समझते रहते हैं। तो काफी सारी नॉलेज का पिटारा इनके अंदर होता है। कोई भी व्यक्ति धनु राशि को मूर्ख नहीं बना सकता। अगर धनु राशि वाला कम पढ़ा लिखा भी है तो वो पढ़े लिखे जैसा लगता है, और अगर बहुत पढ़ा लिखा है तो उसका मुकाबला करना तो इम्पॉसिबल है। साथ ही साथ धनु राशि वाले जो जातक और जातिका हैं वो नारियल की तरह होते हैं, यानी बाहर से सख्त नजर आते हैं और अंदर से बड़े बच्चे की तरह यानी नरम होते हैं। यानी पहले जब व्यक्ति से ये लोग धनु राशि वाले मिलते हैं तो बड़ा सख्त मिजाज से मिलते हैं, लोग समझते हैं कि ये बड़े सख्त हैं। जब देखा जाए तो जब इनसे रिलेशन आगे बढ़ते हैं तो पता चलता है इनका तो बच्चे जैसा नरम स्वभाव है। ये हर व्यक्ति को बच्चे की तरह समझाते हैं, लाड प्यार करते हैं, ऐसा धनु राशि वालों का स्वभाव होता है। साथ ही साथ कई बार धनु राशि वाले डोमिनेट भी हो जाते हैं। कोई व्यक्ति अगर गलत काम करता है तो उसको डांटते हैं। कई बार लोगों को बुरा भी लगता है, बुरा बुला भी बोल देते हैं। कोई व्यक्ति अगर गलत काम कर रहा है तो ऐसा कर देते हैं और कोशिश करते हैं दूसरे के जीवन में डोमिनेट होने का। और साथ ही साथ देखा जाए तो गाड़ियों के बहुत बड़े शौकीन होते हैं धनु राशि वाले, या कपड़ों के बहुत बड़े शौकीन होते हैं। तो धनु राशि वाले अगर अमीर होंगे तो एक से एक कपड़े खरीदेंगे, ब्रांडेड कपड़े खरीदेंगे और गाड़ियां होती है। चलिए अब बात कर लेते हैं साल 2024 में नौ घटनाओं की। तो पहले हम बात करते हैं वार्षिक कुंडली के अनुसार धनु राशि के स्वास्थ्य के बारे में। तो वार्षिक कुंडली के अनुसार साल 2024 में भाई रोचक योग बन रहा है, सूर्य यश योग बना रहे हैं, दोनों एक साथ बैठे हैं। तो साल 2024 के अंदर आपको राजनीति का में इंटरेस्ट आ जाएगा, यानी राजनीति का शौक आपके अंदर जागृत होगा। आपको किसी सामाजिक संस्था से बड़ी जिम्मेवारी मिल सकती है, राजनीति में आपको पद मिल सकता है, आप पावर में आएंगे, जनता आपको, जनता का सहयोग आपको मिलेगा। कहीं ना कहीं देखा जाए तो राजनीति के अंदर आपका शौक साल 2024 के अंदर जागृत होगा, ऐसा योग बनता है। साथ ही साथ हेल्थ के बारे में बात करें तो हेल्थ के लिए वैसे ये साल अच्छा है, छोटी मोटी आपको सर्जरी हो सकती है, ऐसा योग भी साल 2024 के अंदर बन रहा है, लेकिन चांसेस देखा जाए तो 30% है, ना के बराबर है। साल 2024 के अंदर धनु राशि वाले अपने हेल्थ को ठीक रखने के लिए योगा, जिम, मेडिटेशन पूरा साल करने वाले हैं, ऐसा योग नजर आ रहा है। साल 2024 के अंदर विदेश यात्रा के भी योग धनु राशि के बन रहे हैं। तो कुल मिला के हेल्थ तो ठीक ही नजर आ रही है। फाइनेंस के बारे में, धन की स्थिति के बारे में बात करें तो धन भाव के स्वामी तृतीय भाव में बैठे हैं, तो कहीं ना कहीं शनि देव का आशीर्वाद धनु राशि को साल 2024 के अंदर मिलने वाला है। अगर साल 2024 का भी आप टोटल करेंगे तो 8 नंबर आता है और 8 नंबर शनि का है, और यहाँ भी धन भाव के स्वामी भी आपके शनि है, यानी शनि का डबल आशीर्वाद साल 2024 में धनु राशि को मिलेगा। यानी कि शनि आपकी धन संबंधी किस्मत चमकाने वाले हैं भाई धनु राशि वाले, यानी कि आपको धन का कोई बड़ा लाभ साल 2024 में मिलेगा। साथ ही साथ जी, एस और डी, यानी इस, इस अक्षर से शुरू होने वाले नाम वाले व्यक्तियों से आपको बड़ा धन लाभ हो सकता है, उनके साथ में डील करने से आपको बड़ा लाभ हो सकता है। इन व्यक्तियों के साथ में आप मित्रता करेंगे, इनकी एडवाइस मानेंगे तो आपको बहुत बड़ा लाभ ये साल 2024 में करवाने वाले हैं। वो अक्षर है जिसका नाम जी से शुरू होता है, जिसका नाम एस से शुरू होता है, जिसका नाम डी से शुरू होता है, इन लोगों से आपको बड़ा लाभ होने वाला है। कुल मिला के देखा जाए तो अचानक आपकी स्थिति बहुत अच्छी हो जाएगी। नौकर चाकर का सुख, गाड़ियों का सुख आपको साल 2024 में मिलेगा और सब भाग्य से मिलेगा, याद रखिएगा। तीसरी घटना के बारे में बात करें तो तृतीय भाव में यानी पराक्रम भाव के अंदर शनि महाराज बैठे हैं, यानी साल 2024 के अंदर आपके रिश्तेदार, आपके मित्र, आपकी जनता आपको खूब पसंद करने वाली है, आपकी ख्याति बढ़ने वाली है। अगर आप YouTube सोशल मीडिया से संबंधित किसी काम के अंदर है तो आपकी ख्याति बढ़ने वाली है। यदि आप कोई चुनाव लड़ेंगे तो उसमें आपकी विजय होगी, यानी आपको सफलता मिलेगी। तो कुल मिला के तृतीय भाव में शनि राजनीति से जुड़े हुए व्यक्ति को आप कोई ना कोई पद में वृद्धि करवाने वाले हैं। चौथी घटना के बारे में बात करें तो वो होगी धनु राशि के पारिवारिक जीवन में, यानी चतुर्थ भाव में साल 2024 में राहु बैठे हैं, यानी परिवार की स्थिति अच्छी भी रहेगी मित्रों और बुरी भी रहेगी। पहले हम अच्छे के बारे में बात कर लेते हैं कि साल 2024 के अंदर क्या अच्छी घटनाएं होगी। तो कहीं ना कहीं घर के अंदर विवाह, शादी या संतान के मांगलिक काम साल 2024 के अंदर बन रहे हैं। जो भी फैमिली मेंबर है उनके रुके हुए काम, चाहे विद्या से संबंधित हो, एडमिशन से संबंधित हो, करियर से संबंधित हो, विदेश से संबंधित हो, वो काम बनते हुए साल 2024 में आपको नजर आएंगे। खासकर जनवरी से और अप्रैल के बीच में ही आपको इन चार महीने के शुरुआती चार महीनों में ही खुशखबरी नजर आएगी। बुरा यह कि घर के अंदर चोरी साल 2024 के अंदर हो सकती है या किसी बुजुर्ग को बड़ी बीमारी भी लग सकती है, यानी साल 2024 मिला जुला रहने वाला है।
जय माता दी कटियार साहब।
जय माता दी।
अ, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि आप तो गुरुजी से बहुत समय पहले से मिले हैं और गुरुजी से जुड़े भी हैं, तो क्या है आपका एक्सपीरियंस जो कि आप इतने सालों से गुरुजी से जुड़े हुए हैं?
देखिए, एक बात है, आदरणीय प्रकाश जोशी जी से हमारी मुलाकात आज से दस साल पहले हुई थी और मैं ये कहूँगा दस साल से भी ज़्यादा मैं किसी के माध्यम से आप तक पहुँचा था।
जी।
बहुत सारे प्रोटेक्शंस आपके द्वारा किए गए। एक बार विश्वास जगता है तो बार बार मिलने का मन करता है, और जब विश्वास जगता है तो विश्वास के माध्यम से भावनाएं भी उत्पन्न होती हैं। लास्ट विगत तीन साल से किसी कारणवश आपसे वार्ता नहीं हो पा रही थी। वार्ता होती थी लेकिन आपके स्थान तक नहीं पहुंच पा रहे थे, जो भी रीज़न रहे हों, लेकिन आपकी एस्ट्रोलॉजी की जो प्रोटेक्शन है वो निश्चित रूप से बहुत अच्छी है और आपकी प्रोटेक्शन के माध्यम से मुझे ऐसा लगता है कि मैं आपकी लाइफ स्टाइल से और आपकी प्रोटेक्शन से प्रभावित होकर प्रायः हमेशा पुनः मिलने की चेष्टा करता हूँ।
जी। धन्यवाद कटियार जी। और हम भी माता रानी से प्रार्थना करते हैं कि आप जो है जो आपके अंदर वो अपनी मनोकामना है वो पूर्ण हो और आप एक ऊँचे पद पे पहुँचें।
माता रानी माता रानी से प्रार्थना करें ये अभी मिनिस्टर बने हमारे
जी।
बिल्कुल बिल्कुल कटे कटियार साहब यही प्रार्थना करेंगे और हमारे गुरु जी का भी आशीर्वाद रहेगा, माता
मंत्री।
नहीं नहीं गुरु जी का गुरु जी का गुरु जी का अगर आशीर्वाद रहेगा तो निश्चित रूप से फलीभूत होगा, क्योंकि आप भी तक जो भी आपने प्रोटेक्शन किए हैं तो वो बहुत ही लाभप्रद रहे हैं।
रानी की भी कृपा रहेगी। बिल्कुल।
और मैंने अपने बारे में नहीं, आज भारतीय जनता पार्टी के जो प्रदेश अध्यक्ष हैं आदरणीय स्वतंत्र देव जी के बारे में हो, वो भी मेरे साथ एक दो बार यहाँ पर आए हैं, और विनय कटियार जी भी एक दो बार आए हैं।
हाँ जी। जी।
लेकिन जो कुछ भी उनके बारे में बताया था उस समय, आज से दस साल पहले जब स्वतंत्र देव जी हमारे साथ आए थे, तो मुझे भी नहीं लगता था कि वो ये सही है, लेकिन आज हुआ, वो कैबिनेट मंत्री बने, आज प्रदेश के अध्यक्ष हैं भारतीय जनता पार्टी के।
जी।
तो कई हमारे इसके अलावा और भी कई लोगों का मैं बताता हूँ, जैसे कि उनके बारे में भी जो आपके विचार आए, आपने प्रोटेक्शन किया, आने वाले समय में वो सही उतरा। तो ऐसा लगता है कि अगर हमारे बारे में कोई अगर प्रोटेक्शन कर रहे हैं तो निश्चित रूप से फलीभूत होगा।
बिल्कुल बिल्कुल, माता रानी की कृपा रहेगी तो हम आपको जो है मुख्यमंत्री के पद पे देखना चाहते हैं और हमारे गुरु जी का आशीर्वाद और माँ की कृपा हमेशा बनी रहे।
धन्यवाद। चलिए, समय बताएगा।
जय माता दी।
चलिए, धन्यवाद, धन जय माता दी, जय माता दी।
पांचवी घटना के बारे में बात करें तो वो उसका असर उन धनु राशि पे होगा जिनकी संतान है। तो संतान के लिए देखा जाए तो पंचम भाव में गुरु होने से संतान के लिए साल 2024 बहुत ज्यादा यादगार वाला साल रहेगा, उन्नतिदायक साल 2024 रहने वाला है। यानी संतान की विद्या करियर के लिए सर्व सर्व सर्वश्रेष्ठ साल साल 2024 रहने वाला है। यानी संतान चाहे आपकी छोटी है चाहे आपकी बड़ी है, सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन आपको अपनी संतान का दिखेगा साल 2024 में। अगर उनके शादी संतान के भी मांगलिक काम आपकी बड़ी संतान के रुके हैं तो वहां पर भी आपको रिजल्ट मिलेगा। छठी घटना के बारे में बात करें तो वो है धनु राशि के स्टूडेंट विद्यार्थियों पे। साल 2024 धनु राशि के स्टूडेंट के लिए अच्छा बुरा दोनों तरीके का रहने वाला है। पहले हम स्टूडेंट के अच्छे के बारे में बात कर लेते हैं। विद्या करियर के अंदर अगर देखा जाए तो आपको मनचाहे अंक मिलेंगे, मनचाही सफलता साल 2024 में मिल रही है। बुरा क्या है कि आपके लव एंड रिलेशन बिगड़ते हुए नजर आएंगे, साल 2024 के अंदर लव एंड रिलेशन ब्रेक होते हुए नजर आएंगे, वाहन के एक्सीडेंट, वाहन पे खर्चा होता हुआ नजर आएगा। तो कुल मिला के अच्छा बुरा दोनों तरह का मिक्स मैच ये साल रहने वाला है। साथ ही साथ सातवीं घटना के बारे में अगर बात करें तो वो होगी धनु राशि वाले, उन पे असर डालेगी जो नौकरी करते हैं, जॉब करते हैं। तो साल 2024 के अंदर शुक्र द्वारा वार्षिक कुंडली में विपरीत राजयोग बन रहा है और शुक्र जब भी विपरीत राजयोग बनाते हैं तो गेम चेंजर साल होता है वो, याद रखिएगा, जीवन को बदलने वाला साल होता है। तो कहीं ना कहीं देखा जाए फरवरी से ही बड़ा परिवर्तन आएगा, आपको नौकरी का बड़ा ऑफर मिल सकता है। साथ ही साथ स्थान परिवर्तन, प्लेस के परिवर्तन के योग भी नौकरी में बन रहे हैं, यानी एक नौकरी से दूसरी नौकरी में जाने के योग, एक शहर से दूसरी ओर तबादला होने के योग, लेकिन वो जहां आप दूसरी जगह जाएंगे वो आपके लिए बड़ी लाभकारी, आपको बड़ी सुटेबल रहेगी वो जगह, जहां से आपका गेम चेंज होगा और करियर की ऊंचाई की शुरुआत होगी। साथ ही साथ नौकरी में भाई आपको विदेश से संबंधित ऑफर भी मिल सकते हैं। तो कुल मिला के साल 2024 यानी शुक्र का जो विपरीत राजयोग बन रहा है, बड़ा गेम चेंजर रहने वाला है। आठवीं घटना के बारे में बात करें तो उसका संबंध होगा आपके दाम्पत्य जीवन के से, यानी दाम्पत्य जीवन में अगर देखा जाए तो बारहवें भाव में बुध और शुक्र की युति बन रही है। बारहवां भाव अक्सर ज्योतिष में खर्चे और हानि का भाव माना जाता है, बैड हाउस माना जाता है। वहां पर वर्षेट कुंडली में बुध और शुक्र की युति होने से साल 2024 में आपको दाम्पत्य जीवन में अच्छा बुरा दोनों तरीके का रिजल्ट मिलने वाला है। अब वो रिजल्ट क्या है चलिए जानते हैं। सबसे पहले हम बात करें लव कपल के बारे में, यानी कि प्रेमी प्रेमिका के बारे में बात करें तो साल 2024 के अंदर बारहवें भाव में बुध और शुक्र की जो युति है, कहीं ना कहीं लव एंड अफेयर में आपको धोखा मिल सकता है या कठिनाई रहेगी, और कठिनाई जनवरी से लेकर अगस्त तक आपके रिलेशन निभाने में रहेगी। यहाँ तक आपका रिलेशन ब्रेक भी हो सकता है। अगर यहाँ पर आपके रिलेशन की परीक्षा होगी, अगर आपका प्यार मित्रों सच्चा है तो रिलेशन हिचकोले जरूर खाएगा, लेकिन आगे तक टिकेगा, याद रखिएगा। अब आपकी रिलेशन में अग्नि परीक्षा शुरू है। पति पत्नी के बारे में बात करें तो साल 2024 में पार्टनर के हेल्थ के इशू रहेंगे, सर्जरी के योग पार्टनर के 2024 में बन सकते हैं। रिलेशन काफी अच्छा रहेगा, पार्टनर के माता पिता के घर में या पार्टनर के परिवार के अंदर विवाह या या संतान संबंधी खुशखबरी भी रहेगी। तो कुल मिला के वैसा अगर देखा जाए तो पार्टनर के साथ में रिलेशन अच्छा है, पार्टनर का करियर अच्छा है, पार्टनर के घर में भी चीजें अच्छी है, पार्टनर का धन की स्थिति भी अच्छी है, लेकिन पार्टनर की हेल्थ की स्थिति साल 2024 के अंदर अच्छी नहीं है। अब नौवीं घटना के बारे में बात कर ले तो इसका असर देखा जाए तो व्यापारियों के ऊपर पड़ेगा, जो अपना व्यापार करते हैं, दुकान चलाते हैं, फैक्ट्री चलाते हैं। साल 2024 में बुध देव देखा जाए तो बारहवें भाव में बैठे हैं, यानी कि बहुत बड़ा परिवर्तन आपके कार्य में आ रहा है। यानी कि वार्षिक कुंडली में जब भी बारहवें में बुध बैठते हैं तो बड़ा परिवर्तन आएगा। साल 2024 में देखा जाए तो किसी दूसरे काम में आप धन निवेश कर सकते हैं, यानी कि नया काम आप शुरू कर सकते हैं, ऐसा योग नजर आ रहा है। साथ ही साथ दुकान, फैक्ट्री या शोरूम का स्थान परिवर्तन के योग भी आपके बनते हैं। और वैसे अगर देखा जाए तो साल 2024 काम के लिए, धन के लिए आपके लिए नॉर्मल रहेगा, लेकिन अगर आप काम बढ़ाना चाहते हैं, काम को बहुत अच्छा करना चाहते हैं, तो भाई आपको विज्ञापन का सहारा साल 2024 में लेना पड़ेगा, किसी को कमीशन देनी पड़ेगी, तभी आपका काम अच्छा होगा, वरना आपका साल 2024 नॉर्मल रहेगा। नॉर्मल आपका धन लाभ रहने वाला है, नॉर्मल आपकी सेल रहने वाली है, ये याद रखिएगा। तो ये जो नौ घटनाएं आपके जीवन में घटित हो रही है इस कार्यक्रम में मित्रों, बस इतना ही। मुझे दीजिए इजाजत। जय माता दी।
मेरा नाम निर्मल गोयल है और मैं गुरुजी प्रकाश जोशी जी का प्रोग्राम देखती थी और मेरे घर में पहले बहुत तंगी थी और मेरे पति जो थे बहुत अंधविश्वासी थे। हमारे घर में बहुत खाने की भी टोटे हो गए थे। जब से मैंने इनका प्रोग्राम देखा है तो मैं इनके संपर्क में आई हूँ और अपने पति को भी लेके इनके पास आई थी और जब से मैं इनके संपर्क में आई हूँ, मेरे पति का कारोबार बहुत ही अच्छा चल गया है और मेरे घर में मेरे बच्चे भी बहुत बड़े ओहदे पे चल गए खड़े हैं और मेरा मतलब कि घर में खुशहाली आ गई है और मैं प्रकाश जोशी जी को कोटि कोटि प्रणाम करती हूँ।